गाइस अगर मेरी मानो तो अगर आप लोगों ने एक Binary Search Tree के अंदर सिर्फ सर्च सीख लिया तो आप लोगों ने सारे ऑपरेशंस ऑलमोस्ट सीख ही लिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं एक Binary Search Tree में इंसर्शन के बारे में, कैसे किया जाएगा इंसर्शन एक Binary Search Tree के अंदर। और मैं आप लोगों को सबसे पहले आइडिया बताता हूँ कि इंसर्ट कैसे करेंगे। देखो यार, इंसर्शन करना भी बहुत सिंपल है। सबसे पहले तो हम लोगों को मालूम है कि एक BST के अंदर डुप्लीकेट्स नहीं होते हैं, तो मैं यहाँ पर लिखूँगा नो डुप्लीकेट्स अलाउड। ठीक है, आप लोगों के डुप्लीकेट्स अलाउड नहीं है BST के अंदर, इसलिए ये बात तो आप लोगों को ध्यान रखनी है कि एक एलिमेंट ऑलरेडी मौजूद है तो उसको वापस से नहीं घुसाने का। ठीक है, और अगर मान लो कोई एलिमेंट नहीं है यहाँ पर मौजूद तो आप क्या कर सकते हो, उसको लगा सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इंसर्ट नाइन बोलूँ इस BST के अंदर, अगर मैं आप लोगों को बोलता हूँ insert nine in this BST, तो आप कैसे करोगे? तो यार देखो, नौ को इंसर्ट करने के लिए आप वही काम करोगे जो कि आप नौ को सर्च करने के लिए करोगे, बट विद अ डिफरेंस। आप लोग क्या करोगे, सबसे पहले रूट नोड पर आओगे, आप देखोगे कि क्या ये नौ है, नहीं ये नौ नहीं है। ठीक है, क्या नौ मुझे यहाँ मिलेगा या मुझे नौ यहाँ मिलेगा? ऑब्वियसली नौ मुझे यहाँ मिलेगा क्योंकि वो आठ से बड़ा है। ठीक है, तो मैं अब अपनी सर्च स्पेस को इस वाले सब ट्री पे लिमिट कर दूंगा, यानी कि ये वाला जो राइट सब ट्री है मेरा, ये अब मेरी सर्च स्पेस बन जाएगी। अब जो नौ है वो दस से बड़ा है या छोटा है? ऑब्वियसली छोटा है, तो वो मुझे यहाँ पर मिलेगा। लेकिन मैं जैसे ही देखूंगा कि यहाँ पर मेरा जो लेफ्ट सब ट्री है वो एक नल है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर बोलूँगा कि यार इंसर्ट कर दिया जाए नौ, क्योंकि यही नौ की जगह है, क्योंकि यही नौ की जगह है। तो इस तरह से इंसर्शन को किया जाता है एक Binary Search Tree के अंदर। और यहाँ पर जब हम इसका कोड लिखते हैं तो थोड़ी सी कॉम्प्लिकेसीज आती हैं। अब मैंने कॉम्प्लिकेसीज क्यों बोला, मैंने इसलिए बोला क्योंकि यार आप लोगों को सबसे पहले तो एक पॉइंटर को चलाना पड़ता है ऊपर से, जो कि ट्रैवल करके नीचे को ये पता करेगा कि क्या आप लोगों का जो भी नोड है वो प्रेजेंट है Binary Search Tree में या नहीं है। अगर नहीं है तभी तो इंसर्ट कर पाओगे, और अगर है तो इंसर्ट नहीं कर पाओगे। ठीक है, अब अगर नहीं है और आप इंसर्ट करना चाहते हो उसको, तो आप लोगों को यहाँ पर पता लगाना पड़ेगा सबसे पहले कि कहाँ पर आप इंसर्ट करना चाहते हो। तो एक पॉइंटर तो आप लोगों को चाहिए कुछ यहाँ पर। मैं ज़रा यार कलर चेंज करूँगा, और मुझे पता है यार बिना कलर चेंज किए भी काम चलेगा, लेकिन यार मज़ा नहीं आता है, थोड़ा सा ना वाइब बना के रखनी पड़ती है। यहाँ पर देखो, ये मैंने एक एरो बनाया, बड़ा घटिया सा मोटा सा एरो। यहाँ पर मुझे एक पॉइंटर चाहिए इस वाले नोड की तरफ पॉइंट करता हुआ। क्यों चाहिए इस वाले नोड की तरफ पॉइंट करता हुआ एक पॉइंटर? क्योंकि मैं इसके लेफ्ट को बनाऊंगा क्या, वो नोड। ठीक है, ये एक बात हो गई। ठीक है, अब मैं अगर एक पॉइंटर को यहाँ से चला रहा हूँ और मैं यहाँ पर नल तक आ गया तो ये पॉइंटर मुझे मिलेगा नहीं, तो मुझे इस पॉइंटर का ट्रैक रखना है सबसे पहले। और उसी के साथ साथ मुझे क्या करना है, उसी के साथ साथ मुझे यहाँ पर ये पता करना है कि इस वाले नोड के लेफ्ट सब ट्री में ये इंसर्ट होगा या राइट सब ट्री में इंसर्ट होगा। लेफ्ट साइड पे इंसर्ट होगा तो यहाँ पर इसका लेफ्ट नोड मैं बना दूंगा नाइन को, या फिर जो भी नया नोड मैं इंसर्ट कर रहा हूँ उसको। अब यहाँ पर एक बात आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि मुझे यहाँ पर डायनामिकली मेमोरी एलोकेट करके इस चीज़ को करना पड़ेगा। तो मुझे करना क्या पड़ेगा, मैं कुछ इस तरह से करूँगा, मैं लिखूँगा नोड, ठीक है, या फिर एन इज़ इक्वल टू या न्यू इज़ इक्वल टू, मैं N O is equal to कर देता हूँ मेलॉक, मैं कुछ इस तरह से मेलॉक फंक्शन का इस्तेमाल करूँगा और डायनामिकली मेमोरी एलोकेट करूँगा एक नोड के लिए। मैं यहाँ पर लिखूँगा फॉर अ नोड, ताकि आप लोग समझ जाओ यार कि आप एक नोड के लिए मेमोरी एलोकेट कर रहे हो। उसके बाद मैं क्या करूँगा, ये जो पी टी आर है मेरा, मैं लिखूँगा पी टी आर, या फिर सबसे पहले नोड का जो डेटा है उसको मैं सेट करूँगा। मैं कहूँगा नोड का डेटा इज़ इक्वल टू, और वो हो जाएगी जो भी की आप इंसर्ट करना चाहते हैं, मान लो मैं उसको की बोलता हूँ। और उसी के साथ साथ आप लोग क्या करोगे, उसका जो लेफ़्ट चाइल्ड है या राइट चाइल्ड है, जो भी आप बनाना चाहते हो, आप इस वाले पीटीआर का लेफ़्ट चाइल्ड ये बनाना चाहते हो, राइट चाइल्ड ये बनाना चाहते हो, वो हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस नोड का लेफ़्ट और इस नोड का राइट दोनों को नल कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक बहुत ही रफली, मैं इसको स्यूडो कोड भी क्या ही बोलूँ, स्यूडो कोड बोलना भी गलत हो जाएगा इस चीज़ को, बट मैं आप लोगों को एक आइडिया दे रहा हूँ कि सबसे पहले यार नोड को इनिशियलाइज कर लो। ये काम जो किया है मैंने, नोड को इनिशियलाइज किया है, डायनेमिकली मेमोरी एलोकेट की, और उसके बाद लेफ्ट और राइट इसका नल बना दिया, यानी कि ये जो नाइन है इसका लेफ्ट और राइट नल बना दिया। तो एक तरह से इसको मैंने उत्पन्न करा है, एक नया नोड को उत्पन्न करा है, ठीक है। इस नए नोड को उत्पन्न करने के बाद मुझे क्या करना है, इसको इससे 10 वाले नोड से जोड़ देना। मुझे ये भी पता होना चाहिए कि ये 10 वाले नोड से छोटा है या बड़ा है, तो मुझे यहाँ पे वो कंपैरिजन्स भी करने पड़ेंगे। वो कंपैरिजन्स करने के बाद मुझे क्या करना होगा, मुझे डिसीजन लेना होगा कि मैं लेफ़्ट साइड में इसको लगाना चाहता हूँ या राइट साइड में इसको लगाना चाहता हूँ। तो इस केस में तो ये लेफ़्ट साइड में फिट आ रहा है, लेकिन हो सकता था कि यार ये राइट साइड में आता फिट, तब हम क्या करते। तो वो सारी चीज़ें भी हम लोगों को देखनी पड़ती हैं। तो जब मैं आप लोगों को एग्जैक्ट कोड अभी यहाँ पर बताता हूँ जल्दी से, आप लोगों को फिर समझ में आएगा कि यार यहाँ पर क्या हो रहा है। तो मैं यहाँ पर जल्दी से इरेजर को ले लेता हूँ और इरेजर को लेने के बाद यहाँ पर जो फालतू निशान लगे मैं इनको मिटाता हूँ और ये भी मैं पूरा मिटा देता हूँ और आप लोग को अभी यहाँ पर पूरा एक स्यूडो कोड लिख के बताता हूँ, ठीक है। ये जो मैंने लिखा है इसका आप लोगों ने नोट ले लिया होगा, बट मैं वापस से इन चीज़ों को लिखने वाला हूँ। एग्जैक्टली कैसे हम लोग इम्प्लीमेंट करेंगे इस चीज़ को ये आप लोगों को पता चलेगा। तो मैं जल्दी से यहाँ पर पेन ले लेता हूँ वापस से और आप लोगों को बताता हूँ फिर कि किस तरह से हम लोग इसको यूज़ करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले तो हमको खोजना है। क्या खोजना है, हमें खोजना है कि कहाँ पर हमें इंसर्ट करना है और क्या हम इंसर्ट कर भी सकते हैं इसमें या नहीं कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक फंक्शन लिखूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा वॉइड इंसर्ट, और ये जो इंसर्ट फंक्शन है वो क्या करेगा, वो सबसे पहले तो एक नोड स्टार रूट लेगा, ठीक है, रूट यानी कि एक ट्री, ट्री की रूट लेगा, और उसके बाद इंट की, इंट की, और ये जो रूट होगी, ये जो रूट होगी वो ये वाली रूट है, इसकी रूट है, इस वाले ट्री की रूट। तो आप कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होना, ठीक है। मैंने गोला फंक्शन को मैं यहाँ पर एक काम करूँगा, दो पॉइंटर चलाऊँगा। एक तो मैं फॉलोइंग पॉइंटर चलाऊँगा जो कि प्रीवियस पॉइंटर होगा और एक एक्चुअल पीटीआर होगा। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा नोड स्टार मैं प्रीव बनाऊंगा और नोड स्टार पीटीआर बनाऊंगा, ठीक है, और एक बनाऊंगा नोड स्टार पीटीआर। तो इसको मैं node star prev is equal to null कर दूंगा और मैं नोड स्टार पीटीआर भी एक बनाऊंगा, ठीक है, नोड स्टार पीटीआर। अब मैंने दो पॉइंटर्स क्यों बनाए आप लोगों को भी पता चलेगा। मैं ये काम तब तक करता रहूँगा, मैं ये काम तब तक करता रहूँगा जब तक कि मेरी रूट जो है वो नल ना हो जाती। तो मैं लिखूँगा root is not equals to null. क्यों? मैं तब तक ये काम करता रहूँगा जब तक मैं किसी लीफ नोड में ना पहुँच जाऊँ, क्योंकि लीफ नोड के बाद तो मैं सर्चिंग कर नहीं सकता। तो मैं इसलिए लीफ नोड तक यहाँ पर आ गया हूँ। और मैं यहाँ पर करूँगा क्या, मैं यहाँ पर लिखूँगा जो मेरा प्रीवियस है, जो मेरा प्रीवियस है वो इज़ इक्वल टू रूट हो जाए। तो अभी प्रीवियस मेरा रूट हो गया, तो प्रीवियस मेरा कुछ इस तरह से पॉइंट करेगा यहाँ पर। देखते जाओ मैं कर क्या रहा हूँ, ठीक है। प्रीवियस यहाँ पर पॉइंट करेगा और उसी के साथ साथ जो पीटीआर है मेरा, पीटीआर का मैं क्या करूँगा ये भी आप लोग देखना अभी, ठीक है। तो पीटीआर जो है वो मैंने बनाया है एक्चुअली नए नोड के लिए, तो ये मैं बाद में भी लिख सकता हूँ, मैं लॉक करके एक नया नोड बाद में भी मैं बना सकता हूँ। खैर ठीक है, आप यहाँ भी इस चीज़ को कर सकते हैं, आप बाद में भी कर सकते हैं, मैं इसको बाद में भी करके आपको दिखा दूंगा। Previous is equal to root, मैंने लिखा प्रीव इज़ इक्वल टू यहाँ पर रूट। अब मैं क्या करूँगा, मैं एक if condition लगाऊंगा। मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि यार देखो, अगर यहाँ पर ये की जो है, ये जो की है ये इस डेटा के बराबर हो जाए, ठीक है, रूट के डेटा के, तो मैं यहाँ पर लिखूँगा की equals to equals to root का डेटा, अगर ये रूट के डेटा के बराबर हो जाए, अगर ऐसा कुछ हो जाए तब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग रिटर्न कर देंगे, हम लोग चले जाएंगे, हम कहेंगे भाई इंसर्शन यहाँ पर हो नहीं सकता क्योंकि डुप्लीकेट किया। आप कोई मैसेज भी डिस्प्ले कर सकते हैं यहाँ पर चाहें तो, वरना हम लोग क्या करेंगे, अगर की मेरी छोटी है रूट के डेटा से, else if key is less than root का डेटा, मैंने आर डेटा लिखा है, मुझे पता है मैं इसको कोड करूँगा तो ढंग से लिख दूंगा। तब आपको क्या करना है, आपको लिखना है root is equal to root का लेफ्ट चाइल्ड, ठीक है, यानी कि लेफ्ट सब ट्री जो होगा वो। वरना क्या करना है आपको, वरना आप लोग को लिखना है root is equal to root का राइट चाइल्ड, ठीक है। मैं यहाँ पर राइट लिख देता हूँ कुछ इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पर root is equal to root का राइट मैं कर दूंगा। मैंने आर शॉर्टकट में लिख दिया है रूट को, मुझे पता है कि मैंने ऊपर रूट डिक्लेयर किया है वेरिएबल, तो थोड़ी सी गलतियाँ यहाँ पर आएंगी। मैं यार इसको राइट को ज़रा सही से लिख देता हूँ। तो बेसिकली आप लोग आइडिया समझ गए, और इस चीज़ को हमको करते रहना है कब तक, हम लोग को इस चीज़ को करते रहना है जब तक कि हम लोग कहाँ ना पहुँच जाएँ, जब तक कि हम लोग एक लीफ नोड तक ना पहुँच जाएँ, ठीक है। तो यहाँ पर जल्दी से राइट लिख देता हूँ, और ये राइट लिखने के बाद हम लोग क्या करेंगे, इस काम को करते रहेंगे। लूप में मैंने इसको लगा दिया है, और फाइनली हम लोग क्या करेंगे, डायनेमिक मेमोरी एलोकेशन करके ये पता करेंगे कि हमारा ये जो प्रीवियस पॉइंटर है, यानी कि जो पॉइंटर हम लोगों ने चला रखा है, जिसको कि हर बार हम लोग रूट के इक्वल कर दे रहे हैं यहाँ पर, वो पॉइंटर जो है वो प्रीवियस पॉइंटर है, वो फॉलो फॉलोइंग पॉइंटर है। हम लोग यहाँ पर चेक करेंगे सबसे पहले कि वो जो पॉइंटर है वो जहाँ पर पॉइंट कर रहा है, वो जहाँ पर हमारा पॉइंट कर रहा है वो की से बड़ा है या छोटा है। तो मैं यहाँ पर जल्दी से क्या करता हूँ, आप लोगों को वीएस के कोड के अंदर ही लेके चलता हूँ, और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ लिंक लिंक दी नोड्स, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ लिंक दी नोड्स, यानी कि जो लिंकेज है आप लोगों को वो बनाना है। तो यार ये काम मैं वी एस कोड में करना पसंद करूँगा। मैंने आप लोगों को एक अच्छा आइडिया दे दिया कि इंसर्ट कैसे किया जाएगा एक Binary Search Tree के अंदर। सो गाइस अब मैं आ चुका हूँ वी एस कोड के अंदर और मैं जल्दी से यहाँ पर एक फाइल बनाऊँगा जिसका नाम मैं रखने वाला हूँ सेवेंटी सिक्स अंडरस्कोर, और मैं यहाँ पर लिखूँगा insert B S T dot C. मैंने जल्दी से एक इंसर्ट फंक्शन बना दिया है जो कि Binary Search Tree के अंदर मुझे इंसर्ट करने में हेल्प करेगा। एक Binary Search Tree ऑलरेडी यहाँ पर बना हुआ है और यहाँ पर सारे नोड्स को भी लिंक किया जा चुका है। सर्चिंग वाले फंक्शन को मैंने पिछले वीडियो में रन किया था, उसको मैं मिटा रहा हूँ यहाँ पर, और मैं एक इंसर्ट फंक्शन बना रहा हूँ। और इंसर्ट फंक्शन क्या-क्या हमारा लेने वाला है, सबसे पहले तो इंसर्ट फंक्शन हमारा लेने वाला है क्या, सबसे पहले एक नोड लेने वाला है जो कि मेरा पी है, उसका पॉइंटर यानी कि नोड स्टार रूट, और एक की लेने वाला है। मान लो सेवन मैं यहाँ पर इंसर्ट करना चाहता हूँ, सेवन यहाँ पर मौजूद नहीं है तो सेवन यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इंसर्ट पी कॉमा सेवन हम लोग लिखेंगे, और ये करने के बाद हम लोग यार इंसर्ट फंक्शन को लिखना भी तो पड़ेगा। तो यहाँ पर हम लोग सेम काम करेंगे, हम लोग यहाँ पर लिखेंगे वॉइड इंसर्ट और यहाँ पर ये लेगा हमारा नोड स्टार रूट। तो यहाँ पर नोड स्टार रूट सबसे पहले लिखूंगा और इंट की लिखूंगा, और उसके बाद नीचे मैं लिखूंगा नोड स्टार, और उसके बाद मैं यहाँ पर लिखूंगा कि जो हमारा प्रीवियस पॉइंटर है वो इक्वल्स टू नल। तो मैं दो पॉइंटर्स क्यों बना रहा हूँ, देखो यार एक तो हमारा जो रूट है वो फॉलो कर ही रहा है, ठीक है, एक तो हमारा रूट फॉलो कर ही रहा है नीचे को, हम रूट को चला ही रहे हैं कुछ इस तरह से कि भाई पाँच से छोटा या बड़ा, बड़ा, छः से छोटा या बड़ा, बड़ा, इसलिए राइट साइड पे लगा दो। इस तरह से हम सर्च कर ही रहे हैं। इस तरह से रूट के साथ साथ हम एक प्रीवियस पॉइंटर भी चला रहे हैं, जो कि हम अपने वाइल लूप के अंदर हम कहेंगे previous is equal to root, इस तरह से हम लोग कहेंगे, ठीक है। हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, हम लोग लिखेंगे while root is not equals to null, हम इसके अंदर सबसे पहले previous is equal to root कर देंगे। इसके बाद हम लोग चेक करेंगे कि क्या हमारी की रूट के डेटा के बराबर है। यार अगर हाँ तो इससे अच्छी कोई खबर ही नहीं है, रिटर्न कर दो, झमेला ही ख़त्म, हमें करना ही नहीं है इंसर्ट। अगर हमारी जो की है वो छोटी है रूट के डेटा से, तब हम लोग क्या करेंगे, अगर छोटी है रूट के डेटा से तो हम लोग लिखेंगे root is equal to root का लेफ्ट, क्योंकि यार root is equal to root का लेफ्ट, लेफ्ट इसलिए किया क्योंकि यार जो सात नंबर है वो अगर मान लो छोटा होता, मान लो ये पंद्रह होता, अगर वो छोटा होता तो हम इधर को आते, इस दिशा में आते, लेफ्ट साइड को आते, तो इसलिए मैंने रूट को लेफ्ट साइड में मूव करा दिया। वरना हम क्या करेंगे, वरना कोई ऑप्शन ही नहीं है, राइट में हमको आना ही पड़ेगा। तो मैं यही चीज़ कॉपी करके लिख दूंगा root is equal to root का राइट। बस एक यहाँ पर स्पेशल सी बात पता है क्या हो रही है कि जो प्रीवियस पॉइंटर है वो इस रूट पॉइंटर के अपडेट होने से पहले ही एक वैल्यू को होल्ड करता है जो कि प्रीवियस वाली वैल्यू है, हेंस द नेम प्रीवियस, ठीक है। तो जब मेरा रूट यहाँ थ्री पर होगा तो प्रीवियस पाँच पर होगा, जब मेरा रूट वन पर होगा तो प्रीवियस तीन पर होगा। जब मेरा रूट जो है वो नल पर आ जाएगा, यानी कि जो वन के लेफ्ट राइट चिल्ड्रन जो हैं वो जब मेरा रूट वहाँ पर आ जाएगा उसके नल पे पॉइंट करेगा, तब मेरा प्रीवियस इस वन पे पॉइंट करेगा, और तब तब मैं उस प्रीवियस का इस्तेमाल करके मैं ये देख पाऊँगा कि मुझे लेफ्ट साइड पर लगाना है या फिर राइट साइड पर लगाना है। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी तरह से अंडरस्टैंडिंग हो गई है। अब हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो मलॉक का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे struct node star prev is equal to malloc, और उसके बाद हम लोग लिखेंगे क्या, एक नोड बनाएंगे पूरा। नोड क्या बनाएंगे हम लोग, नोड हम लोग कुछ इस तरह से बनाएंगे कि आ, हमें एक पूरा नोड बनाना है। इनफैक्ट मैं एक काम करूंगा यार, न्यू नोड फंक्शन हमने बनाया था ना, क्रिएट नोड करके फंक्शन बनाया था, ख़त्म बात। यहाँ पर नया नोड बन जाएगा और मुझे left right sub child sorry left right sub trees को बनाने की ज़रूरत भी नहीं है, उसके चाइल्ड को नल करने की ज़रूरत भी नहीं है लेफ्ट और राइट वाले, क्योंकि मैंने ऑलरेडी क्रिएट नोड में ये काम कर चुका हूँ मैं, और मैंने ये काम निपटा दिया है क्रिएट नोड में, इसीलिए निपटाया था यार ताकि मुझे ये सारी की सारी झंझट ना बार बार ना करने पड़े, यार लेफ्ट वाले को नल करो, राइट वाले को नल करो, ये सारे काम मैंने ऑलरेडी कर लिए हैं। तो मैंने एक अपना नोड बना लिया है पूरा। ये एक ऐसा नोड है जिसका लेफ्ट और राइट सब चाइल्ड नल है, जो लेफ्ट सब ट्री है वो एक नल है, राइट सब ट्री है वो एक नल है। अब मुझे बस एक चीज़ को चेक करना है, मुझे एक चीज़ को ये चेक करना है, मैंने यहाँ पर प्रीव क्यों लिख दिया, मुझे यहाँ पर न्यू लिखना चाहिए था क्योंकि प्रीव तो नाम हम यूज़ कर चुके हैं। मुझे यहाँ पर ये लिखना है कि जो इसका डेटा है, यानी कि जो की है हमारी, क्या की छोटी है, क्या की छोटी है मेरे किसके डेटा से, क्या की छोटी है मेरे प्रीवियस के डेटा से, क्या प्रीवियस के डेटा से की छोटी है। अगर छोटी है प्रीवियस के डेटा से, यानी कि प्रीवियस अगर मान लो मैं यहाँ इंसर्ट कर रहा हूँ तो प्रीवियस ये होगा, इसके डेटा से छोटी है अगर हाँ तो मैं लेफ्ट साइड में इंसर्ट कर दूंगा, लिंकेज कुछ इस तरह से बना दूंगा कि रूट का जो लेफ्ट है वो इज़ इक्वल टू हो जाए न्यू, वरना मैं क्या करूँगा यार, वरना तो एक ही ऑप्शन बचता है कि मैं क्या करूँगा, मैं रूट के राइट साइड में, मैं यहाँ पर लिखूँगा रूट के राइट साइड में मैं नए नोड को लिंक कर दूंगा, ठीक है। I hope कि यार सब कुछ सही सही जाए, इसको ज़रा रन करके देखते हैं यार। चलो यार एरर तो नहीं मिल रहा है, मतलब इंसर्शन हो गया है, बट क्या गारंटी है कि इंसर्शन हो गया है। आ, अगर इंसर्शन हो चुका होगा तो अगर मैं फाइव का लेफ्ट और सॉरी फाइव का राइट और उसका भी राइट मैं प्रिंट करूँगा तो मुझे सात मिलना चाहिए। तो मैं यहाँ पर प्रिंट एफ लिखूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा प्रिंट एफ परसेंटेज डी और उसके बाद मैं लिखूँगा पी का राइट का भी राइट, ठीक है। मैं कुछ इस तरह से अगर प्रिंट करूँ तो यार ये साथ मुझे प्रिंट करके दे दे अगर, तो मैं मान जाऊँगा कि यार इंसर्शन हो चुका है। और यार यहाँ पर मुझे कुछ भी प्रिंट होता हुआ नहीं दिख रहा है, तो ज़रूर से आपने कोई ना कोई गड़बड़ ज़रूर करी है। ओके, सो यहाँ पर मुझे एक काम करना है, मुझे यहाँ पर प्रीवियस के लेफ्ट और राइट को सेट करना है और क्यों करना है प्रीवियस के लेफ्ट और राइट को सेट? क्योंकि यार रूट तो मेरा नल हो जाएगा ना जब मैं रूट को चलाऊंगा नीचे तक, तो प्रीवियस पे मुझे लिंक करना है। तो अगर मुझे यहाँ पर लिंक करना है तो मुझे प्रीवियस का लेफ्ट या प्रीवियस के राइट से लिंक करना है, ना कि रूट के लेफ्ट और राइट से। तो यहाँ पर हमें एक चीज़ देखनी है, ठीक है। अभी इसको रन करके देखता हूँ एंड येस इट रिटर्न सेवन। अगर मैं यहाँ पे सिक्स को प्रिंट करने की कोशिश करूँ, क्योंकि सिक्स तो ऑलरेडी है तो इंसर्ट नहीं हो पाएगा। और मैं एक चीज़ और डालता हूँ यार, यहाँ पर एक मैसेज डालता हूँ कि यार प्रिंट एफ सर्च हम लोग यहाँ पर इंसर्ट नहीं कर पाएंगे, और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कैन नॉट इंसर्ट और can not insert percentage D already in B S T, ऐसे लिख देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं की लिख कर इसको सेव कर दूंगा और यहाँ पर देखो इसको रन करूँगा तो कह रहा है can not insert six already in B S T. और उसी के साथ साथ अगर मैं यहाँ पर सोलह इंसर्ट करूँ तो क्या सोलह इंसर्ट होगा? यहाँ पर सोलह इंसर्ट हो चुका है। तो सोलह कहाँ पर इंसर्ट होगा? सोलह इसके राइट में के राइट में इंसर्ट होगा। तो यहाँ पर इसलिए सोलह मुझे यहाँ पर मिल गया, क्योंकि सोलह वहीं पर इंसर्ट होगा। कहाँ पर होगा? पी के राइट के राइट के डेटा में। तो मुझे यहाँ पर डेटा भी लिखना पड़ेगा इसको प्रिंट करने के लिए, ठीक है। सो आई होप कि यार इंसर्ट अब आप लोगों को समझ में आ गया है। बहुत ही सिंपल सा फंक्शन है। अगर आप लोगों ने डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिदम्स की playlist एक्सेस नहीं करी है तो कर लेना। सारा का सारा सोर्स कोड मैं चौबीस घंटे के अंदर, नहीं तो चौबीस घंटे से कभी कभी थोड़ा सा बाहर हो जाता है, अट्ठाईस उनतीस तीस घंटे हो जाते हैं, मैं अपडेट कर देता हूँ। सारा का सारा सोर्स कोड आप लोगों को मिल जाएगा और मैं लिंक भी डाल दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन से, वरना आप लोग साइट पर जाकर निकाल लेना कोड। अभी के लिए इस वीडियो में इतने ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.